एस एस I T I में मैं इंस्ट्रक्टर सुधीर आपका स्वागत करता हूं। DRDO special में आज हम general intelligence and reasoning ability के क्वेश्चन को देखने वाले हैं। वो सभी Reasoning के क्वेश्चन देखेंगे जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। पूरे हम डेढ़ सौ क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे पार्ट बाय पार्ट। आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और DRDO की तैयारी करने के लिए, Technician-A एग्जाम की तैयारी करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर DRDO special में सभी सब्जेक्ट की आपकी तैयारी कराई जाएगी। वो मैथ की क्लास हो, Reasoning क्लास हो, जनरल अवेयरनेस की क्लास हो, इंग्लिश की क्लास हो या आपकी ट्रेड थ्योरी क्लास हो, सभी क्लास आपको यहाँ पर इस चैनल पर एस एस I T I पर आपको मिलेगा। इसलिए आपसे आप अगर आप DRDO CEPTAM 10 की Technician-A की तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको जो भी वीडियो अच्छा लगे उस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए। तो चलिए आज देर ना करते हुए आज के क्वेश्चन देखते हैं। उससे पहले हम क्या करते हैं, Reasoning के उन सभी चैप्टर को देख लेते हैं जो हमारे एग्जाम में उस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आप क्या कीजिए, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये जो तेरह क्वेश्चन चैप्टर है ये हमारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इन्हीं चैप्टर से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जितने भी Reasoning के क्वेश्चन आएंगे इन्हीं तेरह चैप्टर में से किसी न किसी चैप्टर से एक दो क्वेश्चन होकर आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये तेरह जो चैप्टर है हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले, ले, ले लीजिए, जिससे कि आपको मालूम चले कि सिलेबस कैसे आता है Reasoning के लिए। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, पहले क्वेश्चन को देखते हैं। तो देखिए आज का जो पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि दिए गए विकल्प में संबंधित अक्षर को चुनिए। यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर फिल करना है कि यहाँ पर क्या फिल होगा। ठीक है, यहाँ पर आपका क्या फिल होगा वही आपको बताना है। ठीक है, देखिए यहाँ पर कह रहा है कि जो ए है, सी है, ई है और आपका जी है, ये चारों से देखिए इससे ये बना है। ठीक है, तो इससे यहाँ पर क्या बना है, बनेगा। ठीक है, उसी को आपको बताना है। तो यहाँ पर ए है, सी है, ई है और जी है। आप देखेंगे कि जब इससे बना है, बी बना है, डी बना है, एफ बना है और एच बना है। ठीक है, आप यहाँ पर देखेंगे तो ई से यहाँ पर बी हो रहा है, सी से यहाँ पर देखिए डी हो रहा है और यहाँ पर देखिए ई से आपका ई से एफ हो रहा है और जी से एच हो रहा है। मतलब हर में प्लस वन बढ़ रहा है। यहाँ पर भी जैसे ए में प्लस जोड़ेंगे बी आ जाएगा, सी में प्लस वन जोड़ेंगे तो आपका डी आ जाएगा, ई में प्लस वन जोड़ेंगे तो आपका एफ आ जाएगा और जी में प्लस वन जोड़ेंगे तो ये आपका एच आ जाएगा। मतलब हर में आपका क्या हो रहा है, जितने भी अंक है उनमें एक जोड़कर यहाँ पर सामने आ रहा है। वैसे ही हम क्या करेंगे, जो एस है आपका, यू है, डब्लू है और वाई है, इन सभी में हम एक एक जोड़ेंगे। जैसे एस में जब हम वन जोड़ेंगे तो यहाँ पर आपका टी मिल जाएगा। वैसे ही अगर वाई में हम वन जोड़ते हैं, यहाँ पर हम क्या करेंगे, यू में, ठीक है, यू में हम प्लस वन जोड़ेंगे, ये क्या होगा, ई हो जाएगा आपका। ठीक है, जब डब्लू में हम प्लस वन जोड़ेंगे तो आपको एक्स मिल जाएगा, और जब वाई में वन जोड़ेंगे तो आपका जेड आ जाएगा। मतलब जो एस यू डब्ल्यू वाई से जो शब्द बनेगा वो है टी भी एक्स और जेड, ठीक है। तो वही यहाँ पर आपका आएगा, टी आएगा, टी आएगा, एक्स आएगा और जेड आएगा, यही आपका आंसर होगा। ऑप्शन में देखेंगे कहाँ है, आप देख पा रहे हैं ये जो ऑप्शन नंबर आपको तीन दिखाई दे रहा है, टी टी एक्स और जेड, यही आपका ऑप्शन नंबर तीन। इस प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर देखिए कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आएगा उसको आपको पता लगा। सेम वही है, सिक्स है, इलेवन है, ठीक है, और यहाँ पर इलेवन है और क्वेश्चन मार्क। यहाँ पर देखेंगे सिक्स से इलेवन बना है, किस मेथड के द्वारा बना है, जिस मेथड के द्वारा इलेवन बना है सिक्स से, उसी मेथड से हम क्या करें इलेवन से यहाँ पर वही मेथड का यूज करके यहाँ पर इलेवन का बनाएंगे, क्या आएगा। अगर हम देखते हैं तो जो सिक्स है, छः है, इसमें अगर हम दो से गुणा करते हैं और माइनस वन करते हैं तो आपको ग्यारह प्राप्त हो रहा है। छः दूना बारह, बारह में से एक गया ग्यारह, मतलब छः से जो ग्यारह हो रहा है उसका मेथड क्या है, पहले दो से गुणा कीजिए उसके बाद माइनस एक कर दीजिए। वैसे ही हम क्या करेंगे, ग्यारह में दो से गुणा करेंगे और माइनस वन कर देंगे, ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा, बाईस में से एक जाएगा तो इक्कीस हो जाएगा, मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह पर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा इक्कीस, यही आपका आंसर हो जाएगा। देखिए कहाँ इक्कीस है, तो ऑप्शन नंबर तीन देखेंगे तो इसमें आपको इक्कीस मिल जाएगा, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्दों को चुने। यहाँ पर देखिए इसमें कुछ अलग देखने को मिलेगा आपको। जो बड़ा है, आप देख पा रहे हैं जो बड़ा है, ये ये क्या है, ये सुअर के रहने का जगह है। सुअर जहाँ पर रहते हैं, सुअर जिस स्थान पर रहते हैं उसको हम कहते हैं बड़ा, ठीक है। वैसे ही जो साला है, साला है, इसमें कौन से जानवर रहते हैं आपको देख कर बताना है। गरुड़ रहता है, गाय, बाघ या मुर्गी। तो आप देख पा रहे हैं जो सला है इसमें आपके गाय रहती हैं। क्या रहता है, गाय रहते हैं। तो यहाँ पर सुअर जिसमें रहते हैं वो बड़ा है, तो वही सुअर का बड़ा हो गया। तो वैसे ही यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या हो जाएगा, गाय, मतलब गाय जो जहाँ पर रहती है उसको हम साला कहते हैं, गौशाला। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो। इसी प्रकार के बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, सिर्फ आपको मेथड मालूम होना चाहिए किस मेथड से उसको बनाना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है गश्त जो है सुरक्षा से संबंधित रिलेटेड वर्ड है, तो बीमा किससे संबंधित रिलेटेड वर्ड है। देखिए जो गश्त जो है, गश्त जो है क्यों लगाया जाता है, सुरक्षा के लिए। सुरक्षा जो पुलिस गश्त लगाती है वो क्यों लगाती है, सुरक्षा के लिए लगाती है। वैसे ही बीमा हम क्यों कराते हैं, बीमा अगर आपको बीमा क्यों होता है तो ये जोखिम को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, जोखिम के लिए, जोखिम को खत्म करने के लिए हम क्या करते हैं, बीमा बनाते हैं। तो वही जो क्वेश्चन मार्क जो है वहाँ पर हम हो जाएगा जोखिम शब्द जो क्या है बीमा से रिलेटेड वर्ड है। यहाँ पर सुरक्षा क्यों लिया, गश्त क्यों किया जाता है, सुरक्षा के लिए, तो बीमा क्यों कराया जाता है, जोखिम के लिए, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ए है, बी है, ए है और डी है, ए है, डी है, बी है और सी है। इससे जो शब्द बना है वो बना है आपका I L J के, ठीक है। तो आपको बताना है कि ई एच एफ जी से कौन वर्ड बने। देखिए हम यहाँ से भी रिलेटेड कर सकते हैं, इसको भी देखा जाता है कि ये दोनों एक समान नहीं है ना, उसके बाद इसको देखा जाता है ये दोनों समान नहीं ना है। तो देखिए यहाँ अगर हम देखते हैं ए और ई बनेगा, डी और एच बनेगा, बी और एफ बनेगा और सी। अधिकतर हम देखते हैं जो इस प्रकार के क्वेश्चन होते हैं तो ये ये वाला लाइन, ये लाइन, ये वाला पहला और तीसरा, ये क्या होते हैं एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं, और दूसरा और चौथा जो बनता है वो क्या होता है एक दूसरे से रिलेटेड होता है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम इसको देखते हैं ए से आई हुआ है, ठीक है, ए से आई होगा या डी से जे एल होगा या बी से जे होगा या सी से के होगा, ये हो सकता है, या या ऐसे हो सकता है आपका, ऐसे हो सकता है, या आपका आपका ऐसे हो सकता है कि या ये बी और ई एक दूसरे से संबंधित हो और ये और आने वाला वर्ड एक दूसरे से। तो यहाँ पर ए है, डी है, बी है और सी है, इसे हो सकता है कि आपका ई एच एफ और जी बना हो। तो वैसे ही I L J के से क्या बनेगा, ठीक है, जिस मेथड से ये बना है उसी मेथड से आगे हम इसमें भी बनाएंगे। तो देखिए ए से ई हो रहा है, तो अगर हम ए में ए में अगर प्लस चार जोड़ेंगे, प्लस चार जोड़ेंगे तो ई बन रहा है, ठीक है। वैसे ही डी में अगर प्लस चार जोड़ेंगे तो एच बन जाएगा, और बी में प्लस चार जोड़ेंगे तो एफ बन जाएगा, और सी में प्लस चार जोड़ेंगे तो आपका जे बन जाएगा, ठीक है, क्या बन जाएगा, जे बन जाएगा। तो वैसे ही वैसे ही आपको क्या करना है, इन सभी में चार चार जोड़ना है, जैसे प्लस चार सब में जोड़ना है। तो आई में अगर हम प्लस चार जोड़ेंगे एम बन जाएगा, ठीक है, एल में प्लस चार जोड़ेंगे तो पी बन जाएगा, जे में प्लस चार जोड़ेंगे तो आपका एन बन जाएगा, और के में प्लस चार जोड़ेंगे तो ओ बन जाएगा, ठीक है, ओ बन जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एम पी एन ओ कहाँ दिया है, एम पी एन ओ, तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। दोनों तरह से हम बनाते हैं, या तो ये ये एक दूसरे से रिलेटेड होगा, या ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड होगा, और ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड होगा। तो जो हमारा बन रहा है वो क्या है, ये और ये एक दूसरे से रिलेटेड है, और ये और यहाँ पर जो आएगा वो एक दूसरे, तो यहाँ पर क्या आया है आपका एम पी एन और ओ आया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। छह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि दिए गए विकल्पों में से उसे चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। जैसे यहाँ पच्चीस है और छत्तीस है, ठीक है, एक दूसरे से एक क्रम में है, कमा में के साथ है। वैसे ही आपका है एक सौ चौवालीस है और एक सौ उनहत्तर है, ठीक है। फिर से आपका सौ है और यहाँ पर दिया है एक सौ इक्कीस, और एक आपका अंक दिया गया नौ है और एक है चौसठ है, ये दूसरे दिए गए। आप देखेंगे जो पच्चीस है वो क्या है, पाँच का स्क्वायर है, ठीक है। वैसे ही छत्तीस क्या है, छः का स्क्वायर है, ठीक है। अगर यहाँ पर बारह जो एक सौ चौवालीस देखा जाए तो ये किसका स्क्वायर है, बारह का स्क्वायर है, और एक सौ उनहत्तर तेरह का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर सौ जो है वो किसका है, दस का स्क्वायर है और एक सौ इक्कीस ग्यारह के स्क्वायर है। यहाँ पर अगर देखते हैं नौ जो है, नौ क्या है, तीन का स्क्वायर है और चौंसठ क्या है, चार का स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ पर अगर देखते हैं तो यहाँ पर देखिए पाँच का स्क्वायर हुआ है छः का, मतलब लगातार संख्या है, पाँच से छः हो गया है। यहाँ पर बारह और तेरह का स्क्वायर, मतलब ये भी लगातार संख्या है, बारह से तेरह हुआ है। यहाँ पर अगर हम देखें दस और ग्यारह, ये भी क्या है, लगातार संख्या है। लेकिन अगर हम इसमें देखते हैं ये जो चौंसठ है किसका है, आठ का स्क्वायर है, सॉरी आठ का स्क्वायर है, ठीक है। तो यहाँ देखिए जो तीन है उससे क्या हो रहा है, अगर हम देखेंगे तीन से आठ हो रहा है, मतलब ये लगातार संख्या नहीं है, इसीलिए ये जो है नौ और चौंसठ ये क्या है, एक दूसरे से भिन्न है, एक दूसरे से क्या है, भिन्न है। ऑप्शन नंबर चार जो है यही सही हो जाएगा कि जो चार है ये चार से भिन्न है, क्योंकि ये लगातार संख्याओं का वर्ग है। यहाँ पर पाँच से छः, पाँच छः, बारह तेरह, दस ग्यारह लगातार संख्या है, लेकिन यहाँ पर तीन से आठ हो गया है तो ये लगातार संख्या है नहीं है, इसलिए ये इन तीनों से भिन्न है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से उसे चुनिए जो अन्य तीनों से विकल्पों से भिन्न है। यहाँ पर ताप है, प्रकाश है, बल है और विद्युत है, ये क्या है, अब आपको बताना है कि इनमें से कौन भिन्न है। अगर हम ताप को देखें, प्रकाश को देखें और साथ ही साथ विद्युत को देखें, विद्युत को देखें, तो ये इन सब तीनों को हम सिर्फ अनुभव कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, हम अनुभव करेंगे, अनुभव कर सकते हैं। लेकिन जो बल्ब है उसको हम क्या कर सकते हैं, देख भी सकते हैं, देख सकते हैं, छू भी सकते हैं, छू भी सकते हैं। इसका मतलब ताप, प्रकाश और विद्युत एक श्रेणी में आएंगे और बल्ब जो है अलग होगा, मतलब ये इन तीनों से भिन्न होगा। इसीलिए ऑप्शन नंबर तीन इसका सही हो जाएगा, जो बल्ब है वो क्या है, सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से उसे चुनिए जो अन्य तीनों से भिन्न है। जैसे लहर है, प्रवाह है, ज्वार है और तूफान है। इन्हें बताना है कि चारों में से एक जो है कौन भिन्न है। अगर हम लहर की बात करें, ठीक है, प्रवाह की बात करें, प्रवाह की बात करें और तूफान की बात करें, तूफान की बात करें, तो ये जो तीनों चीज़ें हैं, ये जो तीनों चीज़ें हैं, ये या तो वायु से संबंधित है, वायु से संबंधित या, या नदी से संबंधित है। नदी में, नदी में लहर होता है, प्रवाह होता है, तूफान होता है, ठीक है। वायु में भी प्रवाह, तूफान होता है, लहर होता है। लेकिन अगर हम ज्वार भट्टा को देखें, ज्वार भट्टा ये जो है, ये जो है सिर्फ आपको समुद्र में देखने को मिलेगा। इसमें मिलेगा, समुद्र में देखने को मिलेगा, समुद्र। और ये जो तीनों चीज़ें लहर, प्रवाह, ये आपको वायु या नदी से संबंधित शब्द है। और ज्वार भाटा जो है वो क्या है, समुद्र से संबंधित है। ये तीनों क्या है, तीनों से ज्वार भाटा अलग हो जाएगा, मतलब यही क्या है, विषम शब्द है, भिन्न है तीनों से। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पाँच वर्ष पहले पी और क्यू की आयु का अनुपात सात अनुपात नौ था।
दस वर्ष बाद यह अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाएगा। वर्तमान में उस, वर्तमान में उनकी आय क्या है? सिंपल क्वेश्चन है, बस इसको मैटर समझिए। कह रहा है कि एक पी है और एक क्यू है जिसके आयु का अनुपात सात अनुपात नौ कब था? पाँच साल पहले। तो मान लेते हैं, मान लेते हैं कि पाँच साल पहले, मान लेते हैं कि पाँच, पाँच वर्ष, पाँच वर्ष पहले, पहले पाँच वर्ष पहले जो पी की आयु है, पी की आयु सात एक्स मान ले रहे हैं। क्यों? क्योंकि सात सात पाँच वर्ष पहले इनका अनुपात क्या है? सात अनुपात नौ है। तो मान लेते हैं कि पी का पाँच वर्ष पहले क्या था? आयु सात एक था। क्यू का मान लेते हैं कितना था? नौ एक्स था। ठीक है, अब मान लीजिए कि पाँच वर्ष पहले कितना था? सात एक्स और नौ एक्स। तो हमको क्या करना है, हम बस निकालेंगे कि अब हमको निकालेंगे कि दस वर्ष बाद, दस वर्ष, दस वर्ष जो बाद कह रहा है, यहाँ पर कह रहा है ना कि दस वर्ष बाद यह अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाता है। दस वर्ष बाद पी का आयु कितना होगा इसके अनुसार, सात एक्स के अनुसार माने है उसके अनुसार। आप देखेंगे कि तो ये तो पहले पीछे का पाँच वर्ष कवर करेगा, फिर से आगे का दस वर्ष कवर करेगा। मान लीजिए कि ये आपका वर्तमान आयु है, यहाँ पर ये बिंदु पर आप हैं जो वर्तमान है आपका। पहले तो अगर आपको दस साल आगे जाना है किससे, पाँच साल बाद से, तो पहले तो पाँच वर्ष आपको लेना पड़ेगा, फिर से दस वर्ष लेना पड़ेगा, मतलब पूरा पंद्रह वर्ष कवर होगा। तो दस वर्ष बाद क्या हो जाएगा, पी का उम्र सात एक्स और प्लस पंद्रह हो जाएगा। वैसे ही क्यू का उम्र क्या हो जाएगा, नौ एक्स प्लस पंद्रह वर्ष हो जाएगा। यही ना हो रहा है। देखिए यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, पंद्रह कहाँ से आ रहा है, पहले तो वर्तमान से पीछे पाँच साल है, पाँच साल पर सात एक्स है। इसमें अगर हमको दस वर्ष बाद का आयु जोड़ना है तो पहले तो पाँच वर्ष लेना पड़ेगा, फिर से आगे का दस वर्ष, मतलब पूरा पंद्रह वर्ष कवर करेगा। मतलब सात एक्स में अगर हम पंद्रह वर्ष, पंद्रह और जोड़ते हैं तो वो क्या हो जाएगा, दस वर्ष बाद के बराबर हो जाएगा। ठीक है, अब हम चलते हैं प्रश्न पर। प्रश्न से प्रश्न क्या कह रहा है उसको हम समझते हैं। प्रश्न कह रहा है कि दस साल बाद जो है पी और क्यू का अनुपात, जो पी है और क्यू है उनका अनुपात कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो पाँच अनुपात छः हो जाएगा। कब, तो दस वर्ष, दस वर्ष बाद। ठीक है, दस वर्ष बाद। तो देखिए दस वर्ष बाद अब हम निकाले तो पी का उम्र कितना था, साठ एक्स प्लस पंद्रह था, और क्यू का नौ एक्स प्लस पंद्रह। इसको हम पी बटा क्यू बराबर लिख सकते हैं पाँच बटा छः लिख सकते हैं। चलिए आगे अब बढ़ते हैं। पी का उम्र कितना है हम निकाले तो क्या आया आपका सेवन एक्स और प्लस पंद्रह आया। अब बट्टा में क्यू का कितना आ रहा है, नौ एक्स, नौ एक्स प्लस पंद्रह, और दोनों का अनुपात कितना है पाँच बटा छः। अब क्या करेंगे, इन दोनों को हल करेंगे और यहाँ से एक्स का मान निकालेंगे। तो नौ और पाँच, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा पैंतालीस, यहाँ पर पैंतालीस एक्स हो जाएगा और पंद्रह में पंद्रह पच्चीस पचहत्तर हो जाएगा बराबर। यहाँ पर देखिए सात में छः से गुणा करेंगे बयालीस हो जाएगा, बयालीस एक्स और प्लस कितना हो जाएगा तो पंद्रह छक नब्बे हो जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, बयालीस को इधर लाएंगे और पचहत्तर को उधर भेज देंगे। तो यहाँ पर थ्री एक्स, थ्री एक्स बराबर कितना हो जाएगा, नब्बे में से पचहत्तर जाएगा मतलब पंद्रह, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, तीन से कटाएंगे पाँच बार में, एक्स बराबर आ गया आपका पाँच। मतलब दस साल बाद, जो आप दस साल बाद है, दस साल बाद पी का उम्र कितना हो जाएगा, तो सात गुणे पाँच और प्लस पंद्रह, यही ना हो जाएगा। या यहाँ पर हम देख लेते हैं पाँच वर्ष पहले क्या उम्र होगा, पाँच वर्ष पहले यहाँ पर हम निकाल देते हैं, पाँच वर्ष पहले इसके अनुसार एक्स का मान जब क्या है, एक्स बराबर पाँच यहाँ पर आ गया तो, तो यहाँ पर हो जाएगा पी का मान सात पच्चीस पैंतीस हो जाएगा, और यहाँ पर हो जाएगा कितना, क्यू का मान नौ पच्चीस पैंतालीस हो जाएगा। तो वर्तमान में आयु कितना हो जाएगा, मतलब पाँच वर्ष पहले आप किसी का उम्र पैंतीस साल है और पैंतालीस साल है, तो वर्तमान में उसका उम्र क्या हो जाएगा, जब हम वर्तमान में निकालेंगे यहाँ पर वर्तमान में, वर्तमान में तो क्या हो जाएगा, पाँच साल पहले का जो आयु है, पाँच साल पहले का पी के लिए पाँच साल पहले जो आयु है जैसे पैंतीस है, उसमें हम क्या करेंगे पाँच जोड़ देंगे, मतलब चालीस वर्ष हो जाएगा, चालीस वर्ष हो जाएगा पी का। और क्यू का अगर हम निकालते हैं, यहाँ से क्यू का निकालते हैं, क्यू का, तो ये इसमें क्या होगा, पाँच वर्ष पहले क्या था उसका पैंतालीस था, और प्लस पाँच जोड़ देंगे मतलब पचास वर्ष हो जाएगा पी का। अब देखिए कहाँ पर दिया है, अब देखिए अब अनुपात निकालना है, वर्तमान में अनुपात निकालना है, यहाँ पर हम देख लेते हैं, ठीक है, वर्तमान में अनुपात अनुपात निकालना, वर्तमान में, वर्तमान में पी, पी अनुपात क्यू कितना होगा, पी का मान कितना आया था बाबू, चालीस आ गया, अनुपात में क्यू का मान पचास है, जीरो से जीरो कट जाएगा, मतलब ये चार बार में कट जाएगा दस से, और ये पाँच बार में कट जाएगा। पी, पी, पी अनुपात क्यू का जो मान आ जाएगा चार अनुपात पाँच, यही आंसर। हम देखेंगे कहाँ लिखा गया है, तो चार अनुपात जो पाँच है ऑप्शन नंबर एक है, तो आपका बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। पहले क्या किया, पाँच वर्ष पहले हम मान लिए कि पी का उम्र सात एक्स है और क्यू का उम्र नौ एक्स है, दस वर्ष बाद आ, क्या हो जाएगा, पी का उम्र हो जाएगा पंद्रह, क्योंकि पंद्रह साल कवर कर रहा है, बस एक्स का मान निकाले तो पाँच आ गया। उसके बाद जब पाँच आ गया तो हम पाँच वर्ष पहले पैंतीस आ जाएगा और पैंतालीस आ जाएगा, मतलब वर्तमान में पैंतीस में पाँच चालीस वर्ष हो जाएगा पी का, और क्यू का हो जाएगा, क्यू का हो जाएगा पचास वर्ष, और पी और क्यू का जब अनुपात निकालेंगे चालीस और पचास का अनुपात निकालेंगे तो आ जाएगा चार अनुपात छः। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। शब्दकोश में देखिए पहले ए वाला वर्ड आता है, तब बी वाला आता है, तब सी वाला आता है, हर एक चीज पर देखा जाता है, हर एक अंक, जैसे ए बी सी, यहाँ पर भी इसको भी देखा जाएगा, इसको भी देखा जाएगा, इसको भी देखा, सबको देखा जाता है, ठीक है। तो हम देखते हैं कि कैसे इसका हम निकालेंगे। देखिए पहले आई, सब में आई है, कोई बात नहीं, यहाँ से कट गया, कोई नहीं है। सब में दूसरा अंक अब देखेंगे, दूसरा अंक देखेंगे तो सब में एन है, चलिए यहाँ पर भी I N, ये भी इतना कट गया सब में से, तो भी निकल गया। सब में देखेंगे तो सब में भी है, तो ये भी भी वाला भी कट गया।
ई वाला भी आप काट देते हैं, ई वाला भी कट गया। अब देखेंगे ई है, ओ है, आई है, ए है, ई है। क्या है? ई है, ओ है, आई है और ए है, उसके बाद फिर से ई है। अब बताइए इस सभी अगर वर्ड ई से बन रहा है, ओ से, आई से और ए से, ई से बन रहा है, तो सबसे पहले कौन सा आएगा? ए वाला वर्ड आएगा। ए वाला वर्ड क्या है? चार है, मतलब सबसे पहले हम चार वाला आ जाएगा एक नंबर, क्योंकि ये दूसरा नहीं है इसमें। अब देखिए ए के बाद कौन सा अंक आता है? ई आता है, ई आता है। ई में देखेंगे एक नंबर वाला एक है और ई वाला एक है, कौन नंबर वाला? तो लास्ट पाँच नंबर वाला। अब इन सभी को अभी छोड़ देंगे, अब बस इन दोनों को देखेंगे। ई है इसमें, ई कट गया, ई इसमें है, इसको भी ई, ई भी कट गया। आगे एन है और एस है, क्या है? एन है और एस है, तो हटाते हैं अब। अब क्या है? एन है और एस है। अब बताइए एन और एस में सबसे पहले कौन आता है? एन आता है, मतलब एन वाला का है एक है, चार के बाद आ जाएगा एक। अब ऑप्शन में देखेंगे चार एक कहीं है, देखेंगे ऑप्शन में चार एक से स्टार्ट हुआ है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर चार। बस दो ही देखकर आप आंसर निकाल दिए कि ऑप्शन चार इसका सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि अक्षरों का कौन सा समूह खाली स्थानों पर क्रमवार रखने से दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगी। आपको क्या करना है, ये जो जितने भी खाली स्थान है यहाँ पर बताना है कि कौन सी संख्या आएगी। ये इसमें जैसे लगातार ये यहाँ पर दिया गया ऑप्शन में, इसी में से एक एक करके इनको रखना है खाली स्थान। तो क्या है, सबसे पहले आपको ए दिया गया है, ठीक है, ए है, बी है, ठीक है, ए है, बी है, ठीक है, फिर से ए है, फिर से दो खाली स्थान है, फिर से एन है, फिर खाली स्थान है, बी है, बी है, फिर से खाली स्थान है, ए है, बी है, बी है और एन है। आपको क्या करना है, जितने भी अंक है सबको, अक्षर है सबको गिन लेना है। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह है। इसका मतलब अगर हम सोलह है तो चार चार के पेयर में बना सकते हैं, एक पेयर बनाना पड़ता है सबके लिए। तो अगर हम चार चार का पेयर बनाएं चार वो, तो कितना हो जाएगा, सोलह अंक उसमें आ जाएगा, ठीक है। हम क्या करते हैं, चार चार का सबके लिए एक पेयर बनाते हैं। देखिए एक दो तीन चार, ये चार के लिए अलग एक हो गया। फिर देखिए एक दो तीन चार, ये चार के लिए अलग बन गया एक पेयर। यहाँ पर एक दो तीन चार, इसके लिए एक अलग बन गया, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, इसके लिए अलग हो गया। अब हम देखेंगे सबसे लास्ट वाला पेयर को, देखिए ए से शुरू हुआ है, मतलब जितना भी पेयर बनेगा सब किससे शुरू होगा, ए से शुरू। मतलब यहाँ पर आपका ए आ जाएगा, यहाँ पर भी ए है, यहाँ पर भी है, कोई बात नहीं। दूसरा नंबर कि ए के बाद डबल बी आएगा, ठीक है, डबल बी आएगा सब पेयर में ए के बाद। ए के बाद यहाँ पर डबल बी है, ठीक है, कोई नहीं। ए के बाद यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, डबल बी हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर भी क्या है, ए के बाद डबल बी, एक बी है तो एक बी और भरना पड़ेगा, डबल बी, ठीक है। और सबसे लास्ट में जो है एन होना चाहिए। इस पेयर के भी देखते हैं, यहाँ पर देखिए इसके लास्ट में ए है, डबल बी है, तब यहाँ पर एन होगा। फिर से यहाँ पर ये तो भर गया, कोई बात नहीं। यहाँ पर देखिए ए डबल बी है, फिर से यहाँ पर क्या होगा, एन होगा। तो जो संख्याएं भरी गई है क्या, एक नंबर पर बी भरी गई है, यहाँ पर एन भरा गया है, ठीक है। उसके बाद बी भरा गया है, एक और बी भरा गया है, फिर से क्या है ए, यहाँ पर देखेंगे ए भरा गया है, ठीक है, और लास्ट में एन भरा गया। अब देखिए इसको मिलाएंगे कहाँ पर है ये, आप देखेंगे तो ये जो है आपको बी नंबर दूसरा नंबर से मैच करेगा, बी है, एन है, डबल बी है, ए है, एन है, मतलब ऑप्शन नंबर दो इसका सही होगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को ऐसे बनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। जिसे यहाँ पर क्या करना है, क्वेश्चन मार्क की जगह पर आपको भरना है यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी। इसके लिए देखिए लॉजिक लगाना पड़ता है कि आगे वाला जैसे चार कैसे बना है, तीन कैसे बना है, सात, ग्यारह, अठारह कैसे बना है, उसी लॉजिक से यहाँ पर क्वेश्चन मार्क वाले जगह पर भी हम अंक को बनाएंगे। जैसे देखिए अगर तीन में हम एक जोड़ते हैं तो यहाँ पर क्या आ गया है, तीन में अगर हम एक जोड़ते हैं चार हो गया, ठीक है। अगर चार में देखिए चार में अगर हम तीन जोड़ते हैं तो सात हो जाएगा, ये वाला तीन यहाँ पर देखिए ये वाला तीन यहाँ पर आ गया। वैसे ही सात में अगर हम चार जोड़ते हैं तो ग्यारह हो रहा है, फिर से मतलब ये वाला चार यहाँ पर जुट रहा है, सात और चार जुट रहा है, ग्यारह हो रहा है। अब आगे देखेंगे वही ग्यारह में अगर सात जोड़ते हैं तो कितना हो जा रहा है, अठारह हो जा रहा है। वैसे ही अगर हम अठारह में अगर ग्यारह जोड़ते हैं तो उनतीस हो जाएगा। वैसे ही जैसे देखिए आगे वाला हर चीज़ का आगे वाला जुट जुट रहा है। जैसे देखिए चार को बनाने, सात को बनाने के लिए चार और तीन को जोड़ा जा रहा है, ग्यारह को बनाने के लिए चार और सात को जोड़ा जा रहा है, अठारह को बनाने के लिए सात और ग्यारह को जोड़ा जा रहा है, और उनतीस को बनाने के लिए ग्यारह और अठारह को बना जोड़ा जा रहा है। तो यहाँ पर जो संख्या है उसको बनाने के लिए हम क्या करेंगे, अठारह को और उनतीस को जोड़ देंगे, तो जितना आएगा वही आगे वाला संख्या होगा। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका सैंतालीस, ठीक है। तो यही क्वेश्चन वाले जगह पर क्या हो जाएगा, सैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करता है। ये जो यहाँ पर आप क्वेश्चन मार्क देख रहे हैं, यहाँ पर क्या होगा यही बताना है, ठीक है। तो देखिए इसका लॉजिक इस प्रकार से लगेगा, आप देखिएंगे तो जो ए है, अगर ए में अगर हम प्लस टू कर रहे हैं तो सी आ रहा है, ए बी सी मतलब ए में दो जोड़ रहे हैं तो सी आ रहा है। वैसे ही सी में अगर हम दो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, ई आ जाएगा। तो वैसे ही ई में हम क्या करेंगे, दो जोड़ेंगे। जब आप ई में दो जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा आपका, जी आ जाएगा। ई में जब जोड़िएगा तो क्वेश्चन मार्क की जगह पर पहला जो अक्षर होगा वो क्या होगा, जी होगा। चलिए यहाँ पर खत्म। अब अगला अंक देखते हैं, जो जी है, जी में अगर हम दो जोड़ते हैं तो जी एच आई, मतलब दो जोड़ रहे हैं तो आई आ रहा है। वैसे ही अगर आई में हम दो जोड़ रहे हैं, आई जे के आ रहा है। वैसे ही के में अगर हम दो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, के एल एम आ जाएगा। मतलब क्वेश्चन मार्क के जगह का दूसरा अंक जो लेटर होगा वो क्या होगा, एम होगा। चलिए आगे और बढ़ते हैं। बस इतने से भी हम पहचान सकते हैं, या आगे भी देख सकते हैं। जैसे एम जो है, एम ओ हुआ है, एम एन ओ, इसमें भी प्लस दो जुड़ा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर भी आपको क्या जुड़ा है, प्लस प्लस दो जुटा है। वैसे ही ओ में दो जुटा है तो क्यू आया है। वैसे ही क्यू में अगर दो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा।
आर और एस आ जाएगा, मतलब तीसरा अंक एस हो गया। बस इतना ही मिला लीजिए, जी एम एस मतलब ये मिल रहा है और कहीं नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। आगे निकालने की आपको आवश्यकता ही नहीं है, ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को। यहाँ पर फिर से क्वेश्चन मार्क की जगह पर आपको बताना है क्या होगा। ध्यान से देखिए, इसको बताइए क्या होगा। यहाँ पर अगर हम देखेंगे, यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो 975 है, 975 के बाद आठ सौ चौंसठ हो गया है। कैसे हो रहा है? तो अगर हम 975 में से आठ सौ चौंसठ को घटाएंगे तो आप देख रहे हैं कि एक सौ ग्यारह आ जाएगा। वैसे ही अगर हम 800, फिर से आठ सौ चौंसठ में से सात सौ पचहत्तर तिरपन को घटाएंगे तो आप देखेंगे कि एक सौ ग्यारह हो रहा है। मतलब हर एक संख्या, जैसे यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ से यहाँ बन, जब बन रहा है, यहाँ से यहाँ हो रहा है तो माइनस एक सौ ग्यारह हो रहा है, माइनस एक सौ ग्यारह हो रहा है। फिर से यहाँ से जब यहाँ पर आ रहा है तो माइनस एक सौ ग्यारह हो रहा है, और वैसे ही यहाँ से जब यहाँ पर आ रहा है तो ये भी माइनस एक सौ ग्यारह हो रहा है। तो यहाँ से जब यहाँ पर जाएगा तो इसमें भी क्या होगा, माइनस एक सौ ग्यारह होगा। किसमें, छः सौ बयालीस में से जब एक सौ ग्यारह को माइनस करेंगे वही क्वेश्चन मार्क की जगह पर आंसर होगा। तो दो में से एक गया एक, चार में से एक गया तीन और छः में से एक गया पाँच। मतलब जो क्वेश्चन मार्क की जगह पर आंसर आएगा वो होगा पाँच सौ, क्या होगा, पाँच सौ इकतीस, पाँच सौ इकतीस, पाँच सौ इकतीस क्या है, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि एम पी का पुत्र है, क्यू पुत्री है, ओ की जो पी का पति है, एम और ओ से क्या संबंध है। इसका देखिए लॉजिक, जब भी आपको इस प्रकार क्वेश्चन बनाना होगा तो इस मेथड का यूज किया। जैसे यहाँ पर कह रहे हैं एम जो है पी का पुत्र है, तो एम जो है, एम क्या है, पी का, पी का पुत्र है। तो जब भी कोई बड़ा रिश्तेदार आपको मिले, आपसे मतलब बड़ा हो कोई, तो हम ऊपर की तरफ बढ़ते हैं, और आपसे जो छोटा हो तो उसके लिए हम क्या करते हैं, नीचे बढ़ते हैं। मान लीजिए एम है, एम क्या है, पी का पुत्र है, तो एम जो है पी से क्या है, हमेशा छोटा है, तो मतलब पी ऊपर रहेगा। यहाँ पर पी क्या होगा, ऊपर रहेगा। हम देख रहे हैं कि एम जो है पुत्र है, मतलब इसकी जेंडर दर्शाया गया, तो इसीलिए कौन सा है, तो मेल है, तो इसीलिए प्लस दे देंगे। लेकिन पी का जेंडर नहीं बताएगा तो इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। चलिए, तो यहाँ पर कंप्लीट हो गया कि जो एम है, एम है वो क्या है, पी का पुत्र है, यहाँ पर समझ में आ गया। चलिए अगला है कि क्यू जो है पुत्री है ओ की, जो आप क्यू है यहाँ पर लिखते हैं साइड में, जो क्यू है वो क्या है, पुत्री है किसकी, ओ की, ओ की वो क्या है, पुत्री है, ठीक है। तो पुत्री मतलब महिला है, तो महिला के लिए हम यहाँ पर माइनस दे देंगे। यहाँ पर दर्शाया जा रहा है कि जो क्यू है क्या है, ओ की पुत्री है। चलिए, और लेकिन ओ का भी यहाँ पर बताया नहीं गया कौन सा जेंडर है। लेकिन आगे जैसे ही हम पढ़ेंगे, जो पी की पति है, जो इसका जो ओ है, जो ओ है वो क्या है, पी का, पी का ये जो है, ये जो है एक दूसरे से पति पत्नी है, पति पत्नी।
पत्नी है, ठीक है, पति और पत्नी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कौन पति है कौन पत्नी है, तो पी का प, पी का पति है कौन, ओ, तो ओ पति है मतलब पुरुष है, तो इसका मतलब ये प्लस हो गया, ठीक है। आगे क्वेश्चन कर रहा है कि एम का ओ से क्या संबंध, अब बताना है कि ये ये एक दूसरे से कैसे संबंधित है। जो एम है वो ओ का क्या लगता है, जो एम है ओ का क्या लगता है। जब ये दोनों पति पत्नी है तो ये दोनों भी, इन दोनों का लड़का होगा लोग, तो मतलब जो एम है ओ का पुत्र है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर देखेंगे पुत्र कहाँ है, तो ऑप्शन नंबर एक जो है, एक जो है वही सही हो जाएगा कि जो एम है ओ का पुत्र है, ठीक है, क्योंकि यहाँ प्लस है इसका मतलब महिला पुरुष है तो पुत्र पुत्र है, अगर वही माइनस यहाँ पर आता तो पुत्री हो जाता, लेकिन प्लस है तो क्या हो जाएगा, पुत्र है। ऐसे इस क्वेश्चन को बनाया जाता है। तो ये आज के सेशन का, आज के क्लास का पंद्रह क्वेश्चन है। ऐसे ही पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन के हम डेढ़ सौ क्वेश्चन एक्सप्लेन करेंगे। एक दिन में ज़्यादा क्वेश्चन समझना भी उचित नहीं है, आपको भी परेशानी होगा समझने में और हमको भी ज़्यादा टाइम लग जा रहा है वीडियो बनाने में, ठीक है, और आप वीडियो भी लंबा हो जाएगा अगर ज़्यादा क्वेश्चन बनाया जाएगा। तो डेली हम हर एक रोज़ Reasoning से डेढ़ सौ जितने भी क्वेश्चन हैं जो एग्जाम से संबंधित या एग्जाम में पूछे गए हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Reasoning के, आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। डेली पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन। आप इस वीडियो को देख लीजिए, देख लीजिएगा और इन आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो आज का अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए। तो चलिए आज के क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।